Hello students, बच्चों ये मैट्स में आपकी exercise 1.1 अफ शुरू होगी इसमें देखिए बच्चों इसमें observe the abacus given below and write the number in figures हमें figure में इनको लिखना है ये जो abacus दिया हुआ है इसमें आप देख रहे हैं गोल गोल जो circle बने हुए हैं इनको count करके आपको लिखना है देखिए ये जो है ones, tens, hundred, thousand, ten thousand और lakh इतना है ये abacus कहलाता है इसमें जितने भी ये circle गोल हैं ये ball type की ये छोटी-छोटी सी इनको count करके आपको यहां लिखना है ठीक है तो ये फिर हो जाएगा देखिए ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh तो 5,74,136 इसको ऐसे पढ़ेंगे इसी तरीके से इसमें देखिए आप इधा देखिए पहले ones में four है ten वाले में zero है तो कुछ भी नहीं है इसमें zero लिखाएंगे हमें तर और hundred वाले में कितने है nine है हमने nine लिखे फिर ये हमने count किये तो seven आया फिर ये हमने count किये six हैं और ये one है तो इनके नीचे हमें इस तरीके से लिखना है तो देखिए ones ten hundred thousand ten thousand lakh तो इसको हम पढ़ेंगे one lakh sixty seven thousand nine hundred four इसको इतना पढ़ेंगे तो ये अब एकस इस तरीके से बच्चो बनता है और ये goal जो जो मोती टाइप के डले हुए होते हैं ये goal इनको हमें number बनाकर count करना पड़ता है तो इसी तरह किसे बच्चो ये पूरे six हैं इनको आपको copy पर करना है और इसमें आपको बच्चो क्या है बी वाले में इसमें अबेकस बनाना है आपको और जितनी ये संख्या हैं इतने इसा जैसा ये बना हुगा ये लाइने आप खेंचेंगे इस तरीके से इस पर और फिर इन पर ये मोती बनाएगी गोल गोल इसके बाद देखिए इसमें क्या है write the number in words in Hindu Arabic number system इसमें हमें Hindu Arabic number system में लिखना है जासे ये है 37341 इसको हम क्या से once इसको इस तरीके से देखिए once ten hundred thousand ten thousand तो कितना हुगे 37341 इसको देखिए हम इस तरीके से लिखाएंगे जैसे ये है 37341 इसको इस तरीके से करा ऐसे ये है 50967 तो देखिए हम इसको पढ़ाएंगे यहां से once ten hundred thousand ten thousand तो ये किता हुगा fifty thousand nine hundred sixty seven fifty thousand nine hundred sixty seven ऐसे इसको हम संख्या हो को ऐसे पढ़ाएंगे once ten hundred thousand ten thousand तो ये ninety thousand nine ninety thousand nine सिर्फ ninety इसमें होगा ninety thousand nine इनको इस तरीके से आपको सब लिखकर इनको इसी हिंदू Arabic number system पे इसको लिखना है और इसके बाद एक इसके नीचे जो ये दिया गया है write the following numbers in figure इसमें आपको figure में लिखना है fifty thousand nine hundred seventy seven तो देखे ये लिखा हुगा है fifty thousand nine hundred seventy seven ये कितना होगा देखे one ten hundred thousand ten thousand तो और twenty five thousand two hundred thirty six ऐसे करके हम इनको इसमें लिखना था figure में तो ये इतना बच्चो बर का आप complete copy पर करेंगे इसको पूरा यहां तक करना है copy पर और नीचे का जो ये वाला दिया गया है इसको भी करना है C number का है इसमें अगर आपको बच्चो थोड़ा धुंदला दिखना है तो इसकी दूसरी image भी हम भेज देंगे आपके पास तो ये सब copy में करके और बच्चो इनको लिखना और अच्छी तरह से इनको read करना समझना आना चाहिए आपको आगे के इसके हम आपको बाद में इसका PDF भी जाएंगे